मेरा Paytm payment bank account block हो गया उसे Unblock करना है, kaise karoon?
प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा लोगों को हो रहा है, जिसके पीछे वजह बहुत सारी चीज़ें हैं। इस वीडियो में सारा कुछ बताया जाएगा कि अगर आपका भी Paytm payment bank block हो गया या फिर कोई अन्य बैंक से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, बैंक ने आपका खाता बंद कर दिया है, बैंक से लेकर कोई भी संबंधित प्रॉब्लम है, बैंक को आप कैसे अप्रोच करें, Cyber Crime पुलिस के द्वारा किया गया है उन्हें कैसे अप्रोच करें, उन्हें क्या मेल करना है, मेल में क्या लिखना है, क्या क्या आपको अपने सफाई में चीज़ें लिखनी हैं जिससे कि आपकी इनोसेंसी दिखाई जा सके और आपका अकाउंट Unblock हो सके। क्योंकि कई बार पता नहीं होता है। पहली चीज़ आपको ये जानना है कि अगर अकाउंट ब्लॉक होता है तो सबसे पहले आप अपने बैंक को अप्रोच करेंगे, चाहे वो मेल के माध्यम से हो, कस्टमर केयर के माध्यम से हो या फिर ट्विटर के माध्यम से हो कि भैया, या फिर paytm हेल्प डेस्क के माध्यम से हो या बैंक के कस्टमर केयर से हो कि मेरा अकाउंट क्यों ब्लॉक किया गया। वो आपको बताएंगे कि इस वजह से ब्लॉक हुआ है, चाहे वो किसी बैंक के द्वारा ब्लॉक किया गया हो या पुलिस के द्वारा। अगर कोई फॉल्स फ्रॉड चार्जबैक कंप्लेन है या फिर कोई फ्रॉड पुलिस का कंप्लेन है जो कि आमतौर पे Cyber Crime पुलिस के द्वारा होता है या फिर जो ऑनलाइन कंप्लेन्स होती हैं उनके द्वारा होता है, वो आपको पुलिस का या बैंक का मेल आईडी प्रोवाइड करेंगे, कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड करेंगे। फिर आपको उनको अप्रोच करना है। पहले तो आप सबसे पहले ये देखो कि किस पैसे को लेकर हुआ है। अगर भेजने वाले के साथ आपका डायरेक्ट कांटेक्ट है, आपको उसने किसी काम के लिए वो पैसे भेजे हैं, वो जेन्युइन पैसे हैं, तब तो पूरा राइट है आपका कि जो सेंडर है, क्योंकि आमतौर पे कंप्लेन दो चीज़ों से होती है, एक तो कहीं भेजने वाले ने आपके ख़िलाफ़ की है या फिर उसको भी कहीं से फ्रॉड का पैसा आया होगा और फिर सामने वाले ने किसी ने कंप्लेन की है तो उसका भी खाता ब्लॉक हुआ, आपका भी ब्लॉक हुआ। ये दो चीज़ें हो सकती हैं। अगर भेजने वाले ने डायरेक्टली कंप्लेन किया है तो आप उससे कंप्लेन विड्रॉ की बात कर सकते हो। और फिर कई बार ऐसा होता है जो आम तौर पे अभी टेलीग्राम पे भी चल रहा है कि जहाँ पे Prepaid Scam चल रहे हैं कि आपको भैया वीडियो लाइक करनी है, पोस्ट करना है और जिसको पचास पचास रुपये मिलेंगे, इनिशियली डेढ़ सौ रुपये आते हैं। इसको लेके भी काफ़ी लोगों के अकाउंट ब्लॉक्स हो रहे हैं, क्योंकि जो ये पैसा आपके खाते में आ रहा है पचास पचास रुपये, डेढ़ सौ रुपये, ये भी एक तरीके का फ्रॉड होता है। फिर ये टेलीग्राम पे ग्रुप में जुड़वाते हैं, वहाँ भी स्कैम चल रहा होता है, वहाँ से भी जो पैसा आया या आपने दिया वो पूरा एक तरीके से इलीगल होता है। यानी आपका पैसा लूटना, फिर वो किसी और को ट्रांसफ़र करना, सामने वाले ने किसी ने कंप्लेन कर दिया तो वो पैसा ऑब्वियसली अगर इन्होंने आपको भेजा है तो उनका तो अकाउंट ब्लॉक होगा ही, आपका भी ब्लॉक होगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि किसी भी ऐसे Gaming App, crypto currency apps या ऐसे स्कैम के जो हैं इनसे सावधान रहें, क्योंकि पैसा आप ले रहे हैं फ्रॉड का तो वो भी आपके लिए कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगा। अगर पता नहीं था, अब अकाउंट ब्लॉक हो गया, कैसे Unblock करें, उसके लिए सबसे पहले तो बैंक से पता चला कि पुलिस के द्वारा हुआ है तो पुलिस को आपको मेल करना है, ये वहाँ पे दिखाते हुए कि भैया माई सेल्फ विक्टिम, मेरे साथ भी ये फ्रॉड हुआ है और जो पैसा आया है इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, ये मेरे को इन्होंने एक तरीके से फ्रॉड करके भेजा है। तो इसके लिए मेरा कहीं इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है, मेरा अकाउंट ब्लॉक किया जाए जिससे कि मैं अकाउंट को यूज़ कर सकूँ। आपका चार्ज बैक कंप्लेन है तो आमतौर पे बैंक को भी डायरेक्टली आप अप्रोच करोगे, जो आपका अपना बैंक है वो इस चीज़ को आपका अकाउंट अनब्लॉक कर देगा। पुलिस का कंप्लेन है तो वहाँ पे इनकी एक थोड़ी सी कमज़ोरी हो जाती है कि बिना पुलिस के दोबारा मेल आए आपका अकाउंट वो अनब्लॉक नहीं कर सकते हैं। तो उस सिचुएशन में आपको अप्रोच करना होगा, प्रॉपर चैनल से आप अप्रोच करेंगे डेफिनेटली आपकी बात सुनी जाएगी, क्योंकि अगर आपने का उस Cyber Crime से कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, जो पैसे आए थे उसका भी आपको पता नहीं है सोर्स क्या है, आपके साथ खुद एक फ्रॉड हुआ, विक्टिम हुआ है और फिर उसकी वजह से आपका अकाउंट ब्लॉक होना ये कहीं से जेन्युइन नहीं है, वो भी केवल छोटे अमाउंट को लेके या फिर किसी भी चीज़ को लेके। तो अगर आपका भी अकाउंट ब्लॉक से लेकर बैंक से लेकर बैंक नहीं सुन रहा है, कहीं कंप्लेन करनी है, Cyber Crime ने अकाउंट ब्लॉक कर दिया या आपको भी कहीं किसी के खिलाफ कंप्लेन दर्ज करनी है, कैसे करना है, क्या करना है, अगर कोई डाउट है इससे रिलेटेड आप हमें WhatsApp कर सकते हैं और अपना समय, पैसा और मानसिक परेशानी बचा सकते हैं।